नमस्कार दोस्तों आप सभिक ट्रेडा पर स्वागत है आज की वीडियो में बात करने वाले है इस वीडियो पे कई बार हम बात कर चुके हैं जब Жानकारी complete नहीं होती जब जानकारी complete नहीं होती तो खतरनाक होती है आपके लिए तो इस वीडियो में मैं आपको complete जानकाई देने वाला हूं कि OBC SST का अगर आप नहीं दिखाऊगे आप उसको प्रडूस नहीं कर पाऊगे तो क्या होगा आपके साथ चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं उसे छोटी सिर्क्ट जो हमेशा आप से करता हूं टेलिग्राम गुरू से जुड़ जाना इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लेना हमार यह जो है अगर आप इनके डॉक्मेंट नहीं दिखाते हो इनके अगर आप डॉक्मेंट्स नहीं दिखाते हैं अगर आप डॉक्मेंट्स नहीं दिखाते हैं डॉक्मेंट्स यानि कि अगर आप अपके साथ होगा कि आप यू आर में चले जाओगे है ठीक है यू आर मतलब मतलब होता है unreserved मतलब कि आपको कोई आरच्छन नहीं मिलेगा अगर आप OBC, SC, ST हो या EWS हो तो आपको आरच्छन मिलता है जैसे OBC को क्या मिलता आरच्छन आपको आरच्छन का मतलब कि आपकी एज में छूट मिलेगी आपको और आपकी merit अलग बनेगी यह दो चीज होता है अगर आप OBC, SC, ST जो भी हो आप OBC हो certificate नहीं दिखा पाते हो SCO नहीं certificate दिखा पाते हो STO नहीं दिखा पाते हो EWS हो नहीं दिखा पाते हो EWS को एज में छूट नहीं मिलती है EWS को के ओल 10% आरच्छन मिलता है जो भी सीट होगी उसके 10% सीट हो जाती है ठीक है AWS तो आप यह समझो कि अगर आपको unreserve में डाल देगा तो unreserve की कुछ condition है ठीक है unreserve में आने के बाद भी तो कुछ condition जैसे मैं unreserve में आता हूँ मैं journal में आता हूँ ठीक है तो unreserve की condition क्या है कि unreserve की भी एक एज है और एक merit है मेरी बातों को ध्यान से समझना ठीक है बहुत ध्यान से समझना मैं बहुत जो चीज़े बता रहा हूँ unreserve की condition में आप 18 से 25 साल में रहते हो और merit इसकी तो हाई जाती है ठीक है मेरेट की बात छोड़ो मेरेट की बात हम छोड़ देते हैं में मुद्दा आता है एज में अगर OBC कोई आता है तो उसको 3 साल का एज में relation से मिलता है यानि कि वो 18 से 28 तक कर सकता है और SC-ST को 5 साल का मिलता है यानि कि वो 18 से 30 साल तक कर सकता है अगर आप 18 से 25 साल की हो और आप OBC नहीं दिखाते हो तो अच्छी बाते अन रिजर में आप रह जाओगे कोई दिक्कत नहीं आपको disqualify नहीं किया जाएगा मगर आप 18 से 25 के नहीं हो आप 26 साल की हो और आप document नहीं दिखाते हो तो आपको अन रिजर में रखा जाएगा तो आपकी एज 18 से 25 होनी चाहिए और आपके एज 18 से 25 नहीं है 26 साल है तो आपको disqualify कर दिया जाएगा क्योंकि 18 से 25 में आप आई ही नहीं रहे हो और आप अन रिजर में हो अगर आप OBC दिखा देते तो आपको मिल जाता रिलेस्टेशन आरच्छन मिल जाता तो आपको मिल जाता आप disqualify नहीं होते मगर अगर आप OBC नहीं दिखाते हो तो आप आ जाओगे अन रिजर में आने के बाद आपको इस condition को fulfill करना पड़ेगा यानि कि आपको 18 से 25 आपको होना जरूरी है तो मैंने बताया था कि आप मलब की बाहर हो जाओगे मैंने एक लड़की का भी उधारन दिया था जो अपना जो डॉक्मेंट था वो डॉक्मेंट नहीं दिखा पाई थी OBC का उसको बाहर कर दिया गया था उसका main reason यही था वो 18 से 25 की नहीं थी वो 26 साल की थी और उसने अपना OBC का certificate नहीं दिखा पाई थी OBC का certificate का नहीं दिखा या था उसको unreserved में ड AWESER में डाल दिया तो वो 18 से 25 साल में नहीं आई 26 साल की हो गई और उसको disqualify कर दिया ककी वो over age हो गई क्योंकि age में आपको 28-25 होना जरूरी है तो मैंने आपको बताया था कि अगर आप document produce नहीं करोगे तो आप disqualify होने के chances तब ही है जब आप अपनी condition को fulfill नहीं कर रहे हैं अगर आप OBC हो तो OBC में आप 28-28 साल में आओगे अगर आप 28-25 साल में हो तो unreserved में रहोगे disqualify नहीं करोगे मगर जहां आप 26 साल पहुचोगे तो वहाँ अगर आप OBC हो तो OBC दिखाना जरूरी पड़ जाएगा STST हो तो दिखाना पड़ जाएगा तो condition यहीं है कि अगर आप 25 से जैसे आगे जाओगे 26 में जाओगे तो अगर आप document नहीं दिखाती हो तो आप disqualify हो जाओगे क्योंकि आप unreserved की जो condition है 18-25 साल की condition को fulfill नहीं करें तो मेरी बात तो आप समझ गए होंगे कि disqualify होते कैसे हैं आप disqualify document में तब ही होते हैं आप लोग को सोचते होगे कि कैसे बता रहा हूं मैं जो experience है मेरा जो मैंने document देखा है document verification कराया उस अधार में ही बताता हूं मैं आपको तो यह सब चीजें ऐसी condition हैं अगर आप unreserved में भी आओगे तो उसकी condition भी तो पूरी करनी हो मुझे पता है आप बहुत प्यार दे रहें इस चैनल को ऐसे ही अपना प्यार बनाए रहा हूं मैं आपको ऐसे information देता जो आपको कोई और नहीं देगा मैं ऐसे points आपको बताते रहूंगा जो आपको कोई और नहीं बताएगा एकदम point to point बात पहूंगा तो आप देख सकते हो यह point मैंने जो बताया यह बहुत ही important point है कि जहां 26 के हुए तो आपको document दिखाना जरूरी पड़ जाएगा compulsory है अगर आप OBC क्लेम करना चाहते हो तो आपको document दिखाना पड़ेगा तभी आपको एज मेरिट दूसरी बनेगी नहीं तो अन्रिजर में आने के बाद आप 18-25 साल में आजाओगे आपकी मेरिट हाई जाएगी और 18-25 साल अगर आप नहीं हो तो आप disqualify हो जाओगे तो आप समझ जो मैं आपको समझाना चाहता हूं बहुत सापसस्तों में बोल दिया है मैंने और एक बार वीडियो नहीं समझा तो दोबारा देख लेना समझ में आ जाएगा तो वीडियो को समाब्त करते वीडियो च्छी लगे तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब तो जरूर कर अब और इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर लेना हमारे आप को डाउनलोड कर लेना दा विक्त्री अडा को वहां पर आपको टेस्ट स्रीज मिल जाएगी ब्सफ हैट कॉंस्ट अपने स्टेश आपको वहां मिलती रहेगी और मेरे नय चैनलन इंडियान फोजी फिच्कल लेटेड वीडियो मिलते रहेगे तो अभी के लिए अलविदा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू सो मच